परेशान पक्ष में बैठती है उनका इकलोता बेटा ब्रांड फ्ली जाच रांग देखता है कि तीन या चार लड़के उलंगन करते हैं और एक छोटी लड़की को एक कोने में धकेल देते हैं वो उसकी सहायता के लिए आता प्रतीत होता है लेकिन इसके बजाए एक बास्केट बॉल शूट करता है जैसे ही वे जाते हैं प्रिस अपने बेटे से पूछता है कि ब्रांड ने जबाब दिया कि उसने दसमें से नौ टोकरी को बोली मार दी थी लड़की या किसी और चीज का कोई जिक्र नहीं है बाद में उस रात शिकार के दोरान प्रिस उस महिला के साथ होता है जो पास की एक धारा में सनान कर रही है वो उसे देखता है छोड़ देता है और बाद में उसे पकड़ने की प्रयास में जाल की साथ लोटता है वो महिला को जाल में फंसाने में सफल होता है और उसे बाहर निकाल देता है प्रिस उसके साथ घर लोटता है उसे घर के बगल में तूफान तहखाने में रोपता है और अपने परिवार को उसे सभी बनाने में भाग लेने का निर्देश देता है अगले दिन स्कूल में वुमन इन सेलर के साथ बच्चे अपना असली व्यक्तित्व दिखाना शुरू करते हैं बास्केक बॉल खेलते हुए एक लड़की द्वारा ब्रान को बैस दिया जाता है इसलिए बाद में कक्षा में वो दुर्भावना से उसके ब्रश में गोंग लगा देता है वो बिना सोचे समझे अपने बालों को ब्रश करती है वो सहायता प्रदान करता है लेकिन ब्रश क कपड़े पहने देखा जाता है उसकी शिक्षिका सोचने लगती है कि वो गर्भवती है और उसके पास जाती है पैगी इस विषय से बचने की पूरी कोशिश करती है और घर लोट जाती है, महिला के पास जाने की क्रिस की पहली कोशिश का नतीजा यह हुआ कि वह अपनी अनामिका को काट कर निगल गई उसने अपनी शादी की अनबूथी को अपने पेरों के नीची खून के एक कूल में थूप दिया, पैगी और क्रिस की लंबे समय से पीवित पत्नी बैले एंजिला बेटिस का विरोध और सबसे चोटी बीटी डालन, शाइला मुला हुसेन कैद महिला से दोस्ती करने का प्रयास करती है बहराल क्रिस की जीत होगी और वो सभिता के उपायों की एक तेजी से हिंसक श्रिंखला का आयोजन करता है उस रात बाद में, पैगी अपने विस्तर पर बैठी है बहुत अलग, उसके पिता अंदर जाते हैं और उसके बगल में बैठते हैं वो सपश्ट रूप से उससे डरती है, उसकी माँ चलती है और चुपचाप छाया में देखती है जैसे ही क्रिस बात करना शुरू करता है वो पैगी के करीब जाता है वो उसे आश्वस्ट करने की कोशिश करता है कि सब कुछ ठीक हो जाएगा क्योंकि वो बहुत स्मार्ट और सुन्दर है उसकी माँ बंध हो जाती है और कमरे में चली जाती है क्योंकि वो माथे पर पैगी को चुमता है बैले और क्रिस सांसारिक मुद्दों पर चर्चा करते हुए अपने कमरे में चले जाते हैं बैले खलिहान में रखे गए दो जर्मन चर्वाहों और बाकी सभी चीजों पर विचार करते हुए महिला को सभ्य बनाने के क्रिस के विचार पर सवाल उठाती है वो उसे चेहरे पर थपर मार कर जवाब देता है अगले दिन क्रिस काम पर जाता है वो है एक टेज स्मार्ट आकर्शक आदमी का रूप देता है उनका मासूम राहकों और उनके सचिब के साथ फ्लट करता है लेकिन अपने बेटे ब्रान की तरह प्रिस पश्ट रूप से एक दुखवादी समाजपत है जो विना किसी अपराद या पश्चाताप के अपने स्वयम के मुरानन के लिए लोगों को भावनात्मक रूप से चोट पहुँचाने में बंध हो जाता है हालांकि ब्रान की विप्रीद प्रिस एक अच्छे अच्छे चेहरे की पीछे चिपचाता है जो हर किसी को बेवकूफ बनाने का प्रबंधन करता है जबकि क्रोधित ब्रान अपना खुट का मुखोटा लगाने के लिए बहुत कम प्रयास करता है स्कूल में ग्रान अपने सहपाथियों का सीधे सामना किये बिना या शारीरिक रूप से हमला किये बिना दुर्भावना पूम रूप से उन पर हमला करना जारी रखता है पैगी को उसकी शिक्षिका फुटबॉल के मैदान पर रोती हुई दिखाई देती है दिन के अंत में क्रिस अपने बच्चों को स्कूल से उठाता है जिसमें पैगी काफी असहज महसूस करती है घर पर क्रिस महिला को उबलते गर्ण पानी से नहलाता है बेले देखता है कि वह महिला के स्तन को सहलाता है ऐसा लगता है कि वेले का दिमाद तूट गया है क्योंकि वह महिला से नजरे मिलाती है। हालां कि वह क्रिस को उसकी त्रयासों में सहायता करती है। बाद में क्रिस ने उस महिला को High pressure Power Washer से नहिलाने का फैसला किया। बेले डराबने रूप में देखती है लेकिन पैगी अब इसे बरदाश्ट करने में असमर्थ महिला की सहायता के लिए दोड़ती है और पावर वाशर बंद कर देती है पैगी को जबरन घर में ले जाया जाता है जबकि बेले और क्रिस महिला को वापस तहखाने में ले जाते है वहाँ वो उसके लिए बने बेले गाउन के साथ उसे तयार करता है उस रात बाद में कृस् मिस्तर से बाहर निकलता है और महिला का बलातकार करता है जबकि उसका बेटा ब्राण चुक्के से देखता है जैसे ही कृस्श ने तहताने में प्रवेश किया उसने लाइक बन कर दी और एक मुम्बत्पी जलाई ये वही मोंबत्ती है जो उनकी बेटी पैगी की कमरे में देख रही है, आशन का जताई जा रही है कि उसने अपनी बेटी के साथ भी रेप किया होगा अगले दिन, ब्रान स्कूल से जल्दी घर आता है और सरौता से उसकी छाती पर बार करके उसे चोट पहुंचाता है जब पैगी अपने भाई को कैद महिला पर हमला करते हुए पकड़ती है तो वो अपनी माँ को बताती है जो क्रिस को घटना की रिपोर्ट करती है क्रिस हमले को किशोरावस्था के आग्रव के रूप में हसता है सामान्य रूप से संतुष्ट बैले को परेशान करता है और उसे क्रिस को छोड़ने और अपनी वो बेटियों को लेने के इरादे की घुशना करने के लिए प्रेरित करता है लेकिन उनके बलातकारी बेटी को नहीं प्रिस अचानक हिंसक प्रतिक्रिया करता है क्योंकि वह बेले को बेहोश कर देता है जबकि पैगी दरावनी द्रिष्टी से देखता है लेकिन ब्रान स्वाभाविक रूप से महिलाओं के प्रति अपने पिता के दुरवेबहार के प्रति कोई भावना नहीं दिखाता है तब ही पैगी की शिक्षिका सुश्री रेटन काली बेकत दरवाजे की घंटी बजाती है सुश्री रेटन पैगी के हाल के अफसाद और बैगी कपनों के बारे में संदेहा स्पध है प्रिस को बताती है कि उसे विश्वास है कि पैगी गर्भवती है क्रिस यह कहते हुई प्रोधित हो जाता है कि सुश्री रेटन ने उस पर अपनी बेटी को गर्भवती करने और उसे मारने का आरोख लगाया है वह और व्रान उसके हाथ बांधते हैं और उसे खलिहान में खीचते हैं जहां वह जर्मन चरवाहों को रखता है प्रैगी विरोध करती है लेकिन क्रिस उसे दूर धकेल देता है और फिर उसे एक शातर मौकिक हमले के अधीन कर देता है खलिहान में क्रिस और व्रान सुश्री रेटन को कुप्ते के पिंजरे में बंद कर देते हैं जहां दो जर्मन श्यापर उसे ताना मारते यह जल्द ही पता चला है कि पिंजरे में सुखेट अलेकसा मासिगलियानो नाम की एक आख़ीन लड़की भी है जो दो कुप्तों की तरह व्यवाहार करती है, क्रिस सौकेट को पहले बैले के लिए कई बार एन उफ्थ्यमिया शब्टको दोहराते हुए संदर्वित करता है सौकेट और कुट्टे सुष्री रैटन को मारते और खाते हैं क्योंकि क्रिस और व्रान मुस्कुराते हुए देखते हैं बाद में वह व्रान को लकडी के टुकडे रैक और वैग लाने का नर्देश देता है क्योंकि कुट्टे इसे कभी नहीं खा सकते हैं इस बीज, प्यागी कैदी महिला को तहखाने से रहा कर देती है। महिला अपने कालकोट्री से फट जाती है और बेले, जो हाल ही में होश में आई है, पर हमला करती है और उसके मृत शरीर को हवा में उच्छालने से पहले उसके चहरे का अधिकांश हिस्सा कार देती है वो फिर खलिहान में जाती है जहां वह ब्रान पर एक लॉन मॉव बलेट से हमला करती है जिससे उसका धर्ण अलग हो जाता है महिला फिर क्रिस के दिल को उसकी सीने से निकालती है और उसे खा जाती है अपनी मनोरोगी मा पिता और भाई की मृत्यू के साथ एक वैवी पैगी अपनी छोटी वहन के साथ भागने का प्रयास करती है पूर्प में कैद महिला लड़कियों पर हमला नहीं करती है, इसके बजाए महिला अपनी खूनी उंगली सबसे छोटी बेटी जो इसे चाती है और फिर पैगी जो नहीं करती को देती है जंगली महिला, सौकेट महिला के कुट्टे के रूप में अभिने और युवा लड़की घर से दूर चले जाते हैं, जाहिर तोर पर एक नया परिवार बनाते है पैगी शुरू में उन्हें दूर जाते हुए देखती है, लेकिन फिर जंगल की ओर उनका पीछा करती है यदि आप अपनी पसंदीदा फिल्मों के इस प्रकार के सपश्टी करण को पसंद करते हैं तो प्रिपया मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद